है अग्वाइब दोश्टों मेरे नाम जाविद है और आज आपके सामने में लेकर आया हूं एक ऐसी वीडियो जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि जो माइक्रोसॉफ के ऑपरेटिंग सिस्टम है फोन के लिए जो की यूजर फ्रेंडली नहीं है लोगों को पसंद नहीं आते हैं फिर भी माइक्रोसॉफ के कुछ ऐसे एप्स हैं जिन्होंने धमाल मचा रखा है एन्वाइट प्लेस्टोर पे जिनके फीचर्स आप देखकर ह हाई यहां पर सब्सक्राइब मैं बात करूँगा सबसे पहले हब की बोड़ की हब कीबोर्ड आप कीबोर्ड का मैं अपको nggak आप प्रिफीचर्स दिखा देता हूं कि यह कैसे काम करता हूं क्या क्या करता है लाइक देख जे का यूजर texture ईंट्ट करना हूं मैंने copy कर लिया copy कर लिया और मैंने ये word भी copy कर लिया sentence लेकिन और सब में होता है कि जब हम paste करते है तो सिर्फ last वाला paste हो जाता है ठीक है तो इसमें clipboard को option है clipboard में आप जाएंगे यहाँ पर जो भी आपने अभी तक copy करा है आपके पास clipboard option है कि आप कोई सी भी चीज़ जो copy करिए आपने text को paste कर सकते हैं फिर इसमें यह है कि आप कोई सा document सर्च कर सकते हैं जो भी आपने अपना online drive पे save कर रखा है one drive जो की Microsoft की drive है वहाँ से search करके paste कर सकते हैं माली जा आपको किसी को contact share करना है जब की वैसे होता है कि आपको contact जाकर खोजिए या फिर भीजिए मैसेज में किसी को भीजना है तो बड़ा मुश्किल होता है कैसे भीजे सीधे आपको यहां contact पे click करिए माली जा मुझे our reliance geo care का नंबर send करना है मैंने यहां से करा इस पे टैप किया और यह सेट कर दो यही कितना इजी है कि मैंने किसी को अपना नंबर जो भी शेर करना था वो शेर कर दिया अब यह अगला है कोई भी चीज मुझे नेट पे सर्च करना है और उसके डिटेल्स मुझे शेर करते हैं जैसे राइस मुझे सर्च करना है मैंने करा और यहां पर यह टैप कर दिया और यह लिंक शेर हो गया फिर यह अगला है इसमें सबसे अच्छा फीचर थी माल लेजे कि मुझे स्पैनिश ने आती है मैं किसी ऐसे से बात करना हूँ जिस को स्पैनिश आती है और यहां से हम यह से टैप करके यहां से हम लैंग्विज भी चेंज कर सकते हैं माल लेजे हमें किसी से उर्दू में करना है अर्दू काईबीन करना पड़ा और यहां पर उर्दू में सेंड करती है फिर यहां पर किसी भी वर्ट का हमें सिनोनिम खुजना है लग के जितने भी सिनोनिम वर्टस हैं वो यहां पर शेयर करने लगा तो यह यूजर फ्रेंडली एप है कि आपको हर सी इसके लिए अलग अलग जगह ना जाना पड़ें सिंप्ली यहीं से सब कुछ जितने भी इंफॉर्मिशन है आप टैप करते हैं सर्च कर लें तो दोस्तों अगला एप है हमारा मिमिकर अलाम इसके लिए अलाम एक तरी का माली जैसे अभी 97 हो रहा है मैंने सेट कर दिया और इससे से लॉक कर दिया तो यह तरी का ऐसा अलाम है कि इसमें आपको यह फोन कम्प्लीट्ली जगाने के बाद ही टुन आफ होगा माली जैसी अलाम है मैंने आ इसे बन कर दिया यहां पे तो इसके बाद यह मुझे एक टास्क देगा कम्प्लीट करने के लिए वो टास्क जब मैं कम्प्लीट करूंगा तब ही यह क्लोज होगा उसके बिना नहीं होगा अब जैसे मुझे बता रहा है कि आँ यह संटेंस दोड़ना है मुझे मैंने यहां बॉला 12 TWINS, 12 twinks अब जैसे यह ताइम सब वो गया मैं यह सई से नहीं कर पाया तो यह फिर बच रहा है जानी मैं नेज में हूँ, इस जबता इस वज़े यह जिसी ऐसे करता है यह हर बार different task देगा अब यह बोल ला है कि यह बोले don't trouble trouble until trouble troubles you if you trouble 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 troubles you अब इसने बोला कि you did it यानि यह अलाम बंद हो गया मैंने सही से पड़ा इसमें कभी बोल देगा कि आप अपनी selfie ले के दीजे तब यह और होगा या बोल लेगा कहीं भी आप मुझे एक pick छीच के दीजिए जिसमें green color हो या blue color हो आपको उसे alarm clock को बंद करने के लिए वह चीज खोजनी ही खोजनी पड़ेगी आप जब एक बार इस तरह उड़ जाएंगे तो फिर उठी जाएंगे तो यह app मेरा जो है favorite app है दोस्तो अगला app है हमारा नेक्स नेक्स एक तरह का लॉक स्क्रीन है मैं दिखा देता हूं यह किया मैंने और इसे on किया यह lock screen जो है यह next Microsoft का next lock screen है इसमें देखें नीचे मैंने अपने हिसाब से shortcut apps enable कर रखें कौन-कौन से मेरे favorite apps हैं जिरें मुझे quick access के लिए मैं यहां से click कर सकता हूं यहां पर देख सकते हैं कि आप जितने भी notifications हैं वह यहां पर आ रहा है तापके अच्छी तरीके से लोकेशन भी मेरी दिखा रहा है कि मैं home पर हूंग इसमें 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 डिटेट कर लेता है एक दो बार आप सेट करेंगे कि यह मेरी work location है यह home पर आपकी दिखा देगा है यहां पर selfie के लिए option है माल लिए यहां से कोई भी WhatsApp कोल सकते हैं तो यह app भी look wise और बहुत ही काफी professional है और यहां पर आपको temperature और location भी दिखाएगा क्या location है इसके बाद हम बात करते है Hyper Lass Hyper Lass एक तरह का time lapse app है जिसमें हम कोई भी video record कर सकते है like a time lapse जिसमें आपको पता ही है कि time lapse की videos होते है time lapse की videos होते हैं लेकिन इसमें एक चीज़ खास यह है कि आप जो video time lapse करेंगे उसे GIF में भी convert कर सकते हैं तो यह इसका सबसे best feature है आप इसमें दो तरह का option है नया video record भी कर सकते हैं और import भी कर सकते हैं पुरानी video तो दोस्तो अगला app है हमारा कैजाला कैजाला एक तरह का free app है जिसके तुरूर आप अपना कोई business जो है उससे monitor कर सकते हैं कोई भी आपने महले जे शादी ही है शादी में आपका सब इंतिजाम करना मैनेजमेंट करना है तो आप सबको यह आप कैजाला जो app है Microsoft का इस इंस्टॉल करवा दिए और आपको जिसको जिसको जो task देना है वो यहां से task दे दिए और वो task सब कुछ आपको दिखाएगा और आप यहां से उसकी location भी access कर सकते हैं कि वो इस वक्त कहां पे है क्या कर रहा है और कब से उस location पर है और उसे आप वहां से task भी भेज सकते हैं और उसे यह आप अपने यहीं से बैठे बैठे उस location शेयर कर दी कहां तुमको जाना है वह वहां पर जाएगा और वहां पहुंचेगा आपको नोटिफिकेशन ही मिल जागा कि हाँ यह उस location पहुंच गया तो यह भी app बहुत ही अच्छा app है यह app है arrow launcher arrow launcher यह Microsoft का launcher है बाकी और launchers की तरह इसमें कुछ features ऐसे हैं कि आप दे सकते हैं इसे slide करेंगे तो आप यहाँ पर people's दे सकते हैं जिनसे आप mostly contact करके उनका नाम यहाँ पर show करेगा और फिर यहाँ पर यह apps की list है यहाँ पर menu में जाके आप सारे apps भी access कर सकते हैं दोस्तों अगला app है हमारा connection connection में एक ऐसा feature है कि मालीजी अगर किसी दोस्त का मेरे call आ रहा है या message आया तो उसका कोई task है पुराना मैंने save कड़िये कि हां मैंने उसे इसे कुई किताब आत दे रखी है उसमें मेरी किताब पूरी यह भी यह मैंने उसे पैसे ले रख़िये हैं जब उसकी call आये तो मैं उसे साथ ही साथ आपको शो कने लगे हैं अगला एयप है हमारा पिक्चर्जels क्यूट्प स्क्रीन आपको फोकुस करें दिखाना चोंगा पिक्चर्ज एब बहुत ही अच्छा लॉग इस्प्रेन है और दिखिए इस पर बिंग से कनेक्ट है और बिंग पी जितनी पिक्चर्ज हो बहुत SD quality में, वह automatic pictures हर टाइम पे time to time change होती रही हैं और यहां पे कुछ notifications का भी option है, अब देखी, time to time pictures में change होती रहती है और इसमें slide करने पे यहां पे कुछ news भी दिखाता है कि क्या news चल ला है, क्या चीज है तो इसमें आप connect रह सकते हैं latest, इसमें यहां पे temperature भी है और humidity कितनी है वो भी शो कर रहा है और यह उपर करने पे slide करने में कुछ notification area में बाहर आ रहे हैं कुछ apps आ रहे हैं जो भी recently use होते हैं वो यहां पे show हो जाएगा यह चीज है और इसको उपर करके हम इसे unlock का सकते हैं देखिए मैंने इसे lock किया अई unlock करने बाद देखिए हर बार जैसे unlock करके on करेंगा आपकी pictures चेंज हो जाएगी तो दोस्तों अगर आपको यह video अच्छी लगी हो तो प्लीज जरूर इसे like करें, share करें and subscribe करें करेंगा